जब पहले फिजिकल होता था तब से मैं से से जीडी की वेकिंसी देख रहा हूं सबसे पहले रिटेन एक्जाम होता था और कफी हाड भी फिजिकल होता था यह भी माली जी हाड करने के मतलब लंबा गड़ा बहुत अच्छे से ना पीजाती थी जिसका एकदम फिट होता था ही फिट होगत था था अभी तो थ्वड़ास कर दिया गया बॉल का मज़ब कम नहीं किया गया है तो यहां पर ध्यान Do बात यह कि आप एक्जाम के तयारी कि Anda条a की लाइंब्रेरी निरा जोइन कि दिन बर कौचिंग कर कोचिंग कर रहे childhood पर लाइब्रेरी कर रहे हैं इस तरीके से एक्जाम नहीं निकलता है चारी पार्ट में आपका पिपर आता ना एक पार्ट पर अगर दो गंटे भी अच्छे से महनत करोगे तो आठ गंटी की तयारी आपको निश्चिती सफलता आप मिल जाएगी अच्छी काशी मिल जाएग चार गंटा आं-लाइन क्लास करिए चार गंटा आप नहीं सब्सक्राइब करिए बीच बीच में आप आट गंटे से दस गंटे कभी वक्त ले सकते हैं आप चौबिस घंटा लिए बैच्छे तक दियारी कर रहें बड़ा बारी इस तरीके से नहीं निकले करें महिनत करिए को जाता है कि ताकत होने से नहीं होता है दिमाग से होने चाहिए थोड़ा सा में षालक। और जैसे लोग वाक पर चले जाते हैं आप नार्मल रणिंग करिए काम आएगा तब सोचेंगे किसे ने कहा था आपने किया उसका फायदा मिला कि खाने पीने पर भी ध्यान रखे ताकि आपका दिमाग लग सके पड़ाई में बाकि मेंन कंपेटिशन है एक्जाम में पूरा जान जोग दीजिए इस बार से जीडी फाइनल आपका ठीक है बाकि से जीडी की सबसे बेस्ट बुक के बारे में जो की चक्षू पब्लिकेशन की बुक है सातियों इसमें भारती परकिरिया सहित आपको नविंतम पाठकरम पर आधारित चैप्टर वाइज आपको सभी इस्टिडी मैटेरियल ओपलब्द है इस इस्टिडी गाइड के साथ आप ये प्रैक्टिस से लेकर अपनी तयारी को और भी अधिक मजबूत कर सकत आपको दो आपको अधिकर जानकारी प्रसंद आओगी जानकारी प्रसंद आओगी तो वीडियो को लाइक कर दीजे मिलता हो ने वीडियो में नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए जैए हिंद जैवागा